So, in this problem, we are given that time interval between two consecutive appearance at a particular point during SHM is equal to time period of SHM. मतलब SHM के दोरान कोई ऐसा पॉइंट है, जिस पॉइंट पे दो consecutive बार जब पार्टिकल आ रहा है, जैसे इस पॉइंट के आ रहे हैं बात करें तो यहां से एक बार जाते होगा है, फिर एक बार आते होगता है, तो इन दोनों time के बीच में, या इन दोनों events के बीच में, जो time interval है, same point पर दो बार आने के बीच में जो time interval है, that is equal to time period of oscillation, आप से पुछा गया है वो point कौन सा है, अब देखें, जैसे हमने यह वाला point consider किया, इस point पर पार्टिकल एक SHM के दोरान दो बार आता है, तो इसलिए यह ऐसा point नहीं हो सकता, जिसमें हर दो appearance के बीच में time interval t के ब आपर कब होगा, अगर पूरे SHM के दोरान, पार्टिकल उस position पे सिर्फ एक ही बार पहुंच रहा है तो, ऐसा कौन सा point है, यह वाला point, पूरे SHM के दोरान, पार्टिकल इस point पे एक ही बार पहुंच रहा है, यह वाला point या फिर यह वाला point, that is the extreme point, तो extreme points पे पार्टिकल points अलिए यह statement true है